नमस्कार आप जुट चुके हैं स्पिरिट निउस के साथ और मैं हूं वंदना मलकाइन नायर कल की अगर बात करें तो 25 दिसंबर पूरे वर्ल्ड में इस दिन को मनाया जाता है और इस दिन को क्यों मनाया जाता है मैं आपको बता दू कि इस दिन क्रिस्मस रहता है और क्रिस्मस पर प्रभय शुमसी का जनम दिन जो है वो मनाया जाता है इस दिन प्रभय शुमसी का जनम हुआ था और इस दिन को लोग बहुत ही दूमदाम के साथ मनाते हैं ना सिरफ इसाई धरम के लोग बलकी वर्ल्ड में जाती के लोग इस दिन को मनाते हैं तो आज हम आपको लेकर आए हैं सेंट जॉन कैथलिक चर्च में हम आपको कई चर्चिस जो हैं वो जम्मू के दिखाएंगे और दिखाएंगे कि किस तरहां से तयारगां चल रही हैं और क्या कुछ अंदर यहां पर बनाया गया है मैं आपको बता दू कि COVID-19 के चलते कई तरहां की इस बार परेशानिया तो आ रही है लेकिन आस्था के आगे कोई भी बिमारी नहीं ठिकती है तो चलिए अंदर चल कर देखते हैं कि किस तरहां से यहां पर तयारिया की गई है तो चलिए हर एक चर्च में अलग-लग तरहां से तयारिया की गई है हर एक चर्च में अलग-लग तरहां से डेकोरेशन की गई है तो इस वक्त हम बक्षनगर चर्च में हैं यहां पर मैं आपको बता दूँ कि मेरे पीछे आप देख सकते हैं इक रिप बनाई गई है इसे चर्णी कहा जाता है जहां पर प्रभु यश्यमसी ने जनम लिया था यह सिरफ बनाकर दर्शाया गया है कि किस तरहां से उस वक्त क्या कुछ माहौल था किस तरहां से प्रभु यूसफ कहा जाता है और साथ ही साथ यहां पर जो है और भी कई यहां पर नजारा देख सकते हैं बिलकुल क्रिप की तरह बनाया गया है चर्णी जिसे तबेला भी कहा जाता है क्योंकि प्रभु यश्यमसी ने तबेले में जनम लिया और अपने आपको बिलकुल शुन्य कि और लोगों को भी यही मैसेज दिया कि आप लोग भी शुने रहें अभी कुछ ही देर के बाद अगर रात की बात करें तो रात को यहां पर हो सकता है यहां पर छोटे से जिस तरह से प्रभुय शुमसी को रख दिया जाएगा यहां पर एक सिरफ दर्शाया जाएगा कि यहां पर प्रवेश्यमसी का जरम वो हो चुका है तो यहां पर आप देख सकते हैं क्रिस्मस ट्री भी बनाया गया है यह ट्री को मैं आपको बता दूँ कि ना सिर्फ चर्चेस में बलकि हर एक जो इसाई धरम के लोग हैं वो अपने घरों पर इस ट्री को बनाते हैं इस ट्री की का और देखते हैं किस तरह से ट्यारिया की जा रही हैं तो इस वक्त हम चार्ज के अंदर है आप यहां का नजारा देख सकते हैं किस तरह से यां पर तैयारियां की जा रही है। अब आप मुझे आप आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर प्रभ्य श्मसी का जब जनम हुआ था तो इस तरह से कुछ उन्हें रखा गया था तो वही चीज यहां पर दरशाई गई है चर्च के बिल्कुल जो है यहां पर जो फादर है यहां पर वचन को देंगे प्रवचन को देंगे तो यहां पर उन सब चीजों को दर्शाया दिया है कुछ ही देर के बाद मैं आपको बता दू कि नाइट प्रेयर मीटिंग होगी नाइट सत्संग होगा जब प्रबेशिम सी का 12 बज़े जनम होगा तो इसाई धरम के लोग काफी दुमदाम से इस दिन को मनाएंगे यहां पर चर्च के फादर भी खुद माजूद है और यहां पर वो सिंगिंग को कर रहे हैं और बच्चों को यहां पर रिहास करवा रहे हैं यहां आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं इस वक्त हमारे साथ मौजूद है फादर सातुर नीनो इनसे बात्चित करते हैं कि क्या कुछ कहना इनका फादर क्या मैसेज देना चाहेंगे कल क्रिस्मस है और आज किस तरह से तैयार्या की जा रही हैं क्या कॉविट-19 के चलते कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा या नहीं पहले मैं सबको विष्च करता हूँ एपी क्रिस्मस और ऐसा है हमारा प्रोग्रेंब की हम रात को कुछ एक काल्चरल प्रोग्रेंब से शुरू करते हैं हमारी क्रिस्मस का प्रोग्रेंब और उसके साथ फिर प्रातना और मेरा संदेश ये है कि हमारा खुदा आदमी बन के आया आदमी के रूप में जनम लिया और उसका नाम है येसु मसी और उसने हमको सिखाया कि कैसे हमने गरीबों को और बीमारों को हमने सेवा करना है जैसे येसु मसी गरीब होके जनम लिया औ सब बाई बेहनों एक साथ रहके हमारे जिवन हम बिते हैं जी बहुत बहुत धन्यावाद तो चलिए और भी चर्चिस में हम आपको लेकर चलते हैं अभी हम बक्षनगर में थे अब और भी जम्मू के कई जो मशुहूर चर्च है वहाँ पर लेकर चलते हैं सेंट पिटर्स काफोलिक चर्च प्रेव नगर में और यहाँ पर बात करें रोनक की तो रोनक काफी जबी है अभी बात करें अगर कृस्मस की तो क्रिस्मस कल है लेकिन अभी फिलहार लग रहा है कि क्रिस्मस अभी शुरू हो चुका है क्रिस्मस की इतनी दूमदाम है कि हर तरफ जो है रोनक ही रोनक बंदी हुई है मैं आपको बता दू कि कहीं पर संगीत लगाए गए हैं कहीं पर लोग तयार्यां करते हुई नजर आ रहे हैं हाँ पर सेंटा सेंटा बनाई गई हैं और पर सेंक魔ाया घा दुजए यहां परफ सेंटा ड़ेता बनाये चाहिं हूँर झालनाए200-30 रहें तो यह बाद जमती नहीं पर कई शंदिवस पर लगान जो आ विए लोग यहां और सजाई है और कि युवा यहां पर अभी तक चिर्च की डेकुरेशन कर रहे हैं हैं तक तो आपने देखा कि Christmas की किस तरहां से तयारिया चल रही है हाला कि कई जगाओं पर और कई चर्च को डेकुरेट कर दिया गया है लेकिन तयारिया अभी भी चल रही है अभी भी कई जगाओं पर आप यहां पर देखें कि काफी खुपसरा तरीके से यहां पर फूलों को लगा बनाया गया है एक पंडाल की तरह यहां पर बनाया गया है काफी खुप्सुरा तरीके से अभी तैयार गया जो है वो पूरी दुमदाम से चल रही है कि अज़ित करते हैं कि क्या कुछ आज यह संदेश देंगे किस तरह से तैयार गया है क्या कॉविड-19 के चलते कुछ परिशानियों का सामना करना पड़ा यहां फिर इस वक्त इस बार किस तरह का बढ़ा दिन है फादर सबस्वारे आपका बहुत-बहुत स्वार करें क्या क्रिस्मस की तैयारिया हम चल रहे हैं लेकिन जब हम देखते हैं बिते हुए सालों से ब इसमानी तोर पर रुहानी तोर पर हम ज़्यादा मजबूत है क्योंकि ज़्यादा प्रारतना इस बार चर्चों में रामपर प्रुजाजर ने किया गया है ताकि परिमिश्वर की महरवाने से यह सो की आशिश से यह बीमारी दुनिया से घड़ जाए जैसे आप जानते हैं 25 दिसमबर पूरा दुनिया मर में बीते सालों में बड़ा दून धाम से कुछी नाल सभी धर्म के लोग मिलक यह त्योहर मनाते रहें क्योंकि इसका एक मतलब है सिर्फ हिसाई लोग अकेले क्यों यह मना रहें सभी मनाते क्योंकि यह सुने बनाया था मैं पूरा के लिए आया और हम बर कोई जाद बेद नहीं है दूसरी बात क्रिस्मस इस बार मनाने के वक्त हम लोग जाद दिला रहें हैं यह दुनिया में अभी भी शांडी की कमी है प्यार की कमी है यह सुबस्टिय अच्छरी यह दुनिया में आए दे दोहजार बीस साल पहले सांड यह सुक जिनमेदर के मबारल के प्रारतना चर्च में रखा गया है ताकि हमारे दिलों में परिवारों में समाज में देश में पूरा दुनिया वर में सान्दी और आमन हो जाए अब एक और साल को गया नवा साल में अब ख़ता डिकने वाला है अब एक एक दिन आगे जजर मारकर देखना है मेरे सिंदिगे में क्या हो civilians ॉब धूरी दुनिया में देखs लो हमारे परिवारों में देखs लो समाज में देखs लो शांडी की बीड़ी कमी है । अब इसमें प्यार मव्वब्वम्प्त हो गया बाहिछारा कम हो गया इसले तो इस बार हम खास उबसे चर्चों में चर्च में एगी प्रारत्रा रखा गया है आमन और स्चान्डी के लिए क्रिस्मस के मबारिक पर मैं आप सब हम आपको लेकर आई हैं इंडियन नैशनल इवेंजली कल चर्च उस्ताद महला में अक्सर आप आते जाते हैं इस चर्च को जरूर देखते हैं और यह हमेशा ही सजा हुआ आपको नजल आता है और कई लोग यहां पर माथा टेकते हुए नजल आते हैं अगर दूसरे दर्मों की बात करें तो चलिए अंदर चलकर देखते हैं कि इस तरह से तयारिया है और क्या कुछ कहना है यहां के फादर का यह प्रिस्ट का कि आप देखें यहां पर भी हमने कई चर्च को में हम आपको लेकर गए हैं और हमने देखा कि चर्च के बाहर ही क्रिप को बनाया गया है आप देख सकते हैं यहां पर भी क्रिप को बनाया गया है जिससे चर्णी भी कहा जाता है चलिए अब अंदर चलकर देखते हैं कि साइज़ बात करें, तो इस साइज भी Christmas tree को बनाया गया है, डेकोरेशन की गई है, आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पर भी tree को बनाया गया है, और यह कुछ अलग तरह से है, आप देख सकते हैं, यही बिल्कुल different बनाया गया है लेकिन अब बात करें Christmas tree की तो उसी शेप में बनाए गया अगर उपर आप देखें स्टार तो स्टार का भी एक महत्र रहता है क्योंकि जब प्रभेशमसी का जनम हुआ था तो उनका दर्शन करने के लिए दूर दूर से मजूसी गजर ये जो है वो आये थे और सोना मौर लुबान लेकर आये थे और वो एक स्टार के सहारे से ही प्रभेशमसी तक पहुंच पाये थे जिस जगह पर उनका जनम हुआ था तो चलिए अब हम आपको अंदर लेकर चलते हैं अंदर की तस्वीरे भी दिखाते हैं कि किस क्रिशन जो है वो हुई है और आप लोगों का भी जरूर मन कर रहा होगा कि हम यहां पर आएं दर्शन करने के लिए तो आप जरूर आ सकते हैं हमने आपको लग-छर्च बताए हैं जो भी चर्च आपके घर के पास है अब वहां पर आ सकते हैं और क्रिसमस को अच्छे तरी बात करता हूं खासकर इनके महादिन से जो तमाम लोगों तक यह श्मसी की खुशकबरी का यह बेगाम हम आज हम आज हम दे रहे हैं और सबसे बड़ी बात है इसके लिए बविश्वानिया यह श्मसी ने यह श्मसी के लिए बविश्वानिया पहले हुई जैसे यह शाया म ये बात कही गई है कि तुम्हारे लिए एक लड़का उत्पन्द होगा और उसका चिन क्या होगा तुम एक कवारी के कवारी के पास उसको कपड़े में लिप्टा हुआ देखोगे और ये एक चिन है खुदां चोदा सो साल पहले जो ये श्मसी के बारे में बताया गया इसलि मरना भी अद्बुत है पर ये श्मसी का सबसे बड़ी बात है कि ये श्मसी के आने से जो इस्वी है वो बदल गए अब ये श्मसी जो है वो जिन्दा है और हमारे बीच में माजूद है क्योंकि अद्रिश रूप में हमें यही संदेश देखते हैं जैसे उन्होंने कहा एक दूसरे के साथ प्यार करो और प्रभुयेश मसी का जो मकसद है कि अल दुनिया जितना भी मानुव है वो बच जाए ताकि हम गुना की तरफ ना जाकर हम उस सचे परमेश्वर सत्य वच्चन की तरफ हम चलें वो सत्य वच्चन क्या है क्योंकि ये आप परमेश्वर ने जो कोई उसके उपर विश्वास करे, वैदनाश ना हो, बिलके हमेशा का जीवन पाए। तो हमेशा का जीवन अगर आप चाहते हैं, इस इनसान की उमर जो है सतर नहीं तो असी साथ है। और उसे कुवत हो तो ज्यादा भी हो सकती है। मगर आखरत इस दे को फना होना है, और फना होने से पहले हमें आपने आपको खुदा की अधिकार में देना है। और उसका मैसेज भी यही है, कि हमें बुराई को छोड़कर अच्छाई की तरफ चलना है। आखरत में खास कर आप सब को इस जयनती के सुब अफसर पर आप सब को मुबार्ख देते हैं। यह बड़े दिन जो है, आप सब के लिए खुशियों का तेवहार बन जाए। प्रवुख आपको बड़ी आशिश दे, धन्यवाद, मेरी क्रिस्मस। बड़ी आपको खुशियों को में जीतल को में थो है।